आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव, स्वागत है आपका prime TV में। आइए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की कुछ खास खबरों की ओर। खबर बलिया से है, जहां पर समाजवादी पार्टी स्टार प्रचारक अंबिका चौधरी ने लोगों को समाजवादी पार्टी ज्वाइन कराया और समाजवादी गाना भी लॉन्च किया है। उन्होंने कहा है कि हम अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाएंगे। अखिलेश यादव की सरकार बनाने के लिए पूरी जनता तैयार है। Auriya में बीस फरवरी को पड़ने वाले मतदान में ड्यूटी में लगे चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की हत्या के मामले में पुलिस ने सफल अनावरण करते हुए चार अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है। हत्या के मामले को पुलिस ने एक चुनौती की तरह लेते हुए कार्रवाई की और अड़तालीस घंटों के अंदर ही सफल अनावरण किया। पुलिस ने दो मोटरसाइकिल भी बरामद की है।
जो मृतक दिनेश कुमार हैं, इनका अपने ही एक रिश्तेदारी में ही एक लड़की के साथ संबंध थे और उस लड़की के साथ इन्होंने विवाह करने से मना कर दिया था। उसको द्वेष मानते हुए जो इसमें मेन अभियुक्त गिरफ्तार मोहित कुमार हैं, जो उस लड़की का भाई था, उसने रंजिश मानते हुए इसको पहले खिलाने पिलाने के बहाने से इसके पोल के बाहर इसको बुलाया और इसको जब ये थोड़ा दारू पिला दी, खिला पिला दिया, उसके बाद अपने अन्य साथियों के साथ मिल करके इसने उनका गला घोट करके हत्या कर दी। पूछताछ में इन्होंने बताया है कि इनका मेन उद्देश्य यही था कि क्योंकि इनकी बहन के साथ इनके पहले से संबंध थे और अचानक से शादी करने से इनकार कर दिया, उसको द्वेष मानते हुए मोहित और इनके अन्य साथी जिसमें प्रदीप, सतवीर, राजेश, जो इनके साथ पहले गुड़गांव में किसी होटल में काम करते थे, उन सभी ने एक साथ मिलकर के प्लान बनाया और इनको आ, मार दिया और इनको डेड बॉडी फिर पुलिस को मिली थी। इसमें सारे उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके।
अलीगढ़ में संस्थापक सर सैयद अहमद खान की पुण्यतिथि के अवसर पर पहली अखिल भारतीय निबंध लेखन प्रतियोगिता उर्दू और हिंदी में आयोजित की जा रही है। अलीगढ़ पुलिस विश्वविद्यालय का जनसंपर्क विभाग पिछले दस सालों से सैयद अहमद खान के जन्मदिन के अवसर पर अखिल भारतीय निबंध लेखन प्रतियोगिता अंग्रेजी में आयोजित की जाती है।
ये all India Sir Syed essay competition है two zero two double two का। तो इसमें मकसद ये है कि इंग्लिश में इस तरह के प्रोग्राम हो चुके हैं, तो हम ये चाहते हैं कि इसको उर्दू में और हिंदी में, जो ज़ुबानें हैं जो हमारी यूनिवर्सिटी से जुड़ी हुई हैं, जो हमारी कौमी ज़ुबान है, जो हमारी मादरी ज़ुबान है, इसमें भी हम सर सैयद के ताल्लुक़ से जो है वो वो लड़के जो इंग्लिश के में हिस्सा लिया था और महरूम रह गए थे कि वो उर्दू में अपनी बात कह सकें, हिंदी में अपनी बात कह सकें, तो उनको ये मौका दिया है कि वो जो सर सैयद अहमद खां का जो मज़हब से और जो कौम परस्ती से ताल्लुक़ है, इसके ऊपर मज़मून लिखें और अपने इस बारे में जो है वो लोगों को मुत्तला करें कि उन्होंने इस सिलसिले में क्या काम किया सर सैयद अहमद खान ने।
जैसे तिबिया कॉलेज के अंदर सर सैयद अहमद खां की वफ़ात के तौर पर ये जो ऐसे राइटिंग कॉम्पिटिशन जो हो रहा है, ये दोनों ज़बानों में हो रहा है। हम इसका इस्तकबाल करते हैं, खैर मकदम करते हैं। जिस हिसाब से हम पिछले कई सालों से हम अपनी बात को रख रहे थे अलीगढ़ मुस्लिम इंतज़ामिया के दरमियान, लेकिन हमें आज बड़ी खुशी हुई कि तिबिया कॉलेज की तरफ से पहल हुई। और हम लेकिन फिर भी एक चीज़ दोबारा ये कहना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ऑल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो इंतज़ामिया है, अगर वो अपनी तरफ से पहल करते तो और ज़्यादा खुशी होती इस बात की। लेकिन जब तिबिया कॉलेज ने पहल कर दी है तो हम इसका खैर मकदम करते हैं।
छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल प्रतापगढ़ के रानीगंज कैथौला में जनसभा को संबोधित किया और कहा कि जनता ने अच्छी तरह जांच परख लिया है, कांग्रेस को छोड़कर कोई भी गैर कांग्रेसी दल देश को राजनीति में साफ सुथरा माहौल मुहैया नहीं करा सकती है। सी एम बघेल ने कहा है कि भाजपा ने किसानों तथा नौजवानों व हर वर्ग से जुड़े लोगों के साथ जुमलेबाजी, धोखाधड़ी की है। यू पी ही नहीं पूरे देश की जनता का विश्वास खो दिया है। उन्होंने कहा कि प्रमोद तिवारी ने सदैव विकास तथा सिद्धांतों की राजनीति की, जिसके कारण सिर्फ उनका ही नहीं बल्कि रामपुर खास की आपकी विधायक आराधना मिश्रा मोना को देश के हर राज्य में सम्मान मिलता रहा है। तो वहीं कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे प्रमोद तिवारी ने क्षेत्रीय विकास तथा लोगों की सुरक्षा के मुद्दे पर भी विधायक बेटी मोना की तमाम उपलब्धियों पर जमकर प्रकाश डाला। कहा जाता है कि सियासत में सास, दाम, दंड, भेद चारों अपनाने पड़ते हैं और अगर चुनाव जीतना है तो यह गुण होना जरूरी है। एक ऐसा ही मामला सोनभद्र से सामने आया है, जहां चुनावी जनसभा को संबोधित करने के दौरान सदर विधायक और भाजपा प्रत्याशी भूपेश चौबे ने हाथ जोड़ते हुए कार्यकर्ताओं और जनता के बीच उठक बैठक लगाना शुरू कर दिया, जिसके बाद विधायक जी का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। जिसके बाद झारखंड विधायक ने कहा है कि गलती इंसान से ही होती है, यदि जाने अनजाने में कोई गलती हुई है तो उसके लिए वो कार्यकर्ता के सामने माफी मांगे। हालांकि सदर विधायक अपने कारनामों को लेकर अक्सर चर्चा में रहते हैं, कभी रिक्शा चलाकर तो कभी नंगे पांव चुनाव प्रचार करते हुए।
उठक बैठक नहीं कराया है। हमसे अगर कोई जाने अनजाने में भूल चूक हुई हो, हम इंसान हैं, जाने अनजाने में चींटी भी हमारे पैर से मर जाती है, तो वो अगर पाँच साल के दरमियान भूल चूक हुई है तो हम उसकी जिम्मेवारी लेते हुए हम अपने जनता और कार्यकर्ताओं से उसके लिए माफी मांगते हैं।
उत्तर प्रदेश की राजनीति में मैनपुरी की करहल विधानसभा सीट सबसे ज्यादा हॉट सीट में गिनी जा रही है। यहां से सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव अपना पहला विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। तीसरे चरण की वोटिंग में जनपद मैनपुरी में विधानसभा चुनाव संपन्न हुआ। चुनाव के दौरान विधानसभा करहल के गांव जसवंतपुर बूथ संख्या दो सौ छाछठ पर मतदाताओं ने मतदान के प्रति भारी उत्साह दिखाते हुए बीते बीस फरवरी को वोट दिया था, लेकिन बूथ से एक वीडियो वायरल होने के बाद बूथ कैप्चरिंग की शिकायत भाजपा प्रत्याशी प्रोफेसर एस पी सिंह बघेल ने की थी। इसके बाद प्रेक्षक करहल पुनर्मतदान की रिपोर्ट निर्वाचन आयोग को भेजी थी। निर्वाचन आयोग के आदेश पर जसवंतपुर में तेईस फरवरी को चुनाव आयोग ने भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच पुनर्मतदान कराया।
ये करहल विधानसभा का बूथ नंबर दो सौ छियासठ है जसवंतपुर। इस पर पुनर्मतदान का आदेश दिया है भारत निर्वाचन आयोग ने। हम लोग सब जो है यहाँ के मतदाताओं से कल अपील कर गए थे, बाकी मतदाता सब अपना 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 वोट डाल रहा है सुबह से ही, और वोट पुनः मतदान के लिए लोगों में उत्साह है और पूरे उत्साह के साथ अपना मतदान।
क्या कारण रहा जो पुनः मतदान किया जा रहा है?
देखिए, एक कोई टेक्निकल कारण था कि एक महिला आशा कार्यकर्ता थी, उसको पोलिंग पार्टी ने पोलिंग स्टेशन के अंदर अपनी मदद के लिए रख लिया। हालांकि वो भी कर्म सरकारी कर्मचारी थी, लेकिन वो पोलिंग पोलिंग पार्टी के साथ ड्यूटी में नहीं थी। उसी बात को लेके किसी ने वीडियो बना के भेज दिया, तो उसके आधार पर ये पुनर्मतदान हुआ है। कार्यकर्ताओं, हमारे जो वोटर्स थे या कार्यकर्ता थे, उनकी तरफ से कोई मतदान में गड़बड़ी नहीं की गई थी और मतदान इकहत्तर पर।
कर्नाटक राज्य में एकाएक टूटे स्कूल में हिजाब पहनने की मांग के बीच राज्य में बढ़ती सांप्रदायिक घटनाओं में बजरंग दल से संबंध रखने वाले एक युवक की हत्या के बाद मामला देश भर में गर्मा गया है। अलीगढ़ में मारे गए युवक के हत्यारे को फांसी देने की मांग को लेकर अलीगढ़ में बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने प्रोटेस्ट मार्च निकाला। इस दौरान जमकर नारेबाजी व भगवा झंडा हाथ में लेकर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। देवरिया तीन सौ अड़तीस पथरदेवा विधानसभा में बरवा मीमपुर में एक समारोह आयोजित कर पूर्व मंत्री शाकिर अली की द्वितीय पुण्यतिथि मनाया गया। वक्ताओं ने इस उनके संघर्ष और उनके योगदान को याद किया। समारोह में स्वर्गीय शाकिर अली के पुत्र परवेज आलम ने स्वर्गीय शाकिर अली के चित्र पर माल्यार्पण कर श्रद्धा सुमन अर्पित किया और उनके चित्र के सामने पड़े। आपको बता दें कि परवेज आलम स्वर्गीय शाकिर के पुत्र और पथरदेवा विधानसभा से बसपा के प्रत्याशी हैं। परवेज आलम ने बताया कि हमारे पिता स्वर्गीय शाकिर अली राजनीति में एक अलग पहचान बनाई है, मैं उन्हीं के आदर्शों पर चलने का कार्य कर रहा हूं।
बहुत उनकी याद आती है हमारे पिताजी की। आज मैंने उनकी फोटो देखी, मैं अपने को रोक नहीं पाया। आज मेरे माँ बाप का साया मेरे सर से उठ गया, पार्टी ने भी मेरा साथ छोड़ दिया। चाहे मेरे पिताजी रहे हो चाहे हम रहे हो, पूरा जीवन हम लोगों ने जनता के लिए समर्पित कर दिया। तो मुझे भरोसा है पथरदेवा की जनता पे कि वो मेरे साथ न्याय करेगी। जो मेरे पिता के अधूरे काम है मैं उसको पूरा करूंगा और सर्व समाज को लेके साथ चलूंगा। मैं चाहता हूं कि अगर यहाँ की जनता मुझे आशीर्वाद देती है तो मैं यहाँ पे बेरोजगारी को दूर करने का प्रयास करूंगा। यहाँ पे अच्छे अस्पताल की ज़रूरत है, अच्छे विद्यालय की ज़रूरत है, एक उद्योग की ज़रूरत है और उसके साथ साथ जो है महंगाई जो है उसको भी अपने स्तर से प्रयास करूंगा कि वो कम हो जाए।
उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की और ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।